हाथ एकदम जैसा कट के गिर जाएगा। अभी को घर पे पहुंचे हैं, घर का दरवाज़ा भी बंद है और रात भर स्ट्रगल किए, दिन भर तो दस बज गया और अभी हमें लगता है ग्यारह भी बज जाएगा। क्या खूब कहा है किसी ने कि अगर आप खुश हैं तो खुशियाँ आपके पास आएंगी, अगर आप दुख हैं तो दुख आपके पास आएंगे। ये प्रकृति के आकर्षण का नियम है, जो जैसा होता है वैसी चीज़ें उसके पास आकर्षित होती हैं। हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल rk Rajani Kaushal में। आज है आठ तारीख, आठ तारीख के ब्लॉग में ऐसे ही बने रहेगा। अभी लगभग समय हो रहा है, लगभग शायद दस बजने वाला हो और मैं इस समय हूँ हाईवे के पास और अभी तक मैं घर नहीं पहुँचा हूँ। पिछले ब्लॉग से, पिछले ब्लॉग में आप सबने देखा तो अभी तक मैं घर नहीं पहुँचा हूँ, अभी तक खाना भी नहीं खाया हूँ। और हम लोग दो आदमी परेशान हैं, हम हैं और हमारे एक रिश्तेदार हैं, वो भी इसी में परेशान हैं। और अभी हम लोग आ, बालू गिरवा रहे हैं मोरंग, ये देखिए। तो अभी पूरा नाइट लगा के काम हो रहा है और बस यही कुछ बाकी बचा है जो कि काम करना है। दोस्तों इतना लंबा ट्रक था, लगभग हज़ार फीट इसमें मोरंग था, तो हज़ार फीट मोरंग गिराते गिराते तीन आदमी थे, लोड करते करते लगभग बहुत ज़्यादा लेट हो गया, दस बज गया और अभी हमें लगता है ग्यारह भी बज जाएगा क्योंकि अभी इसमें दो से तीन टाली तक बालू है। यहाँ हमारा रिंग, Ring Light लग गया है, हर जगह साथ दे देता है और नीचे पावर बैंक है। यहाँ अभी लगा दी है टट्टर, जो कि दो टट्टर है, तो पारी पारा सब में जा रहा है।
यहाँ दोस्तों आगी बारे हैं, आगी बार कर बस ये ताप ताप कर काम चला रहे हैं और बस इंतज़ार करने कब तक मेरा बालू घर पहुँचे। देखिए वहाँ ट्रक है और उसके बगल में टाली है, वहाँ Ring Light लगा रहा है, लगा है। ये हाईवे है, क्या ही बताया जाए दोस्तों, गजब।
दोस्तों अभी समय हो रहा है ग्यारह बज के इक्यावन मिनट, तो आधी रात हो चुका है और अभी तक हम लोग काम कर रहे थे और अभी को घर पे पहुंचे हैं, घर का दरवाज़ा भी बंद है, मुंह हाथ गोड़ धो लिए हैं। अब चलते हैं खाना खाएंगे हम लोग। और रात भर स्ट्रगल किए, दिन भर तो दौड़ ही रहे थे, वो तो मान दिन का तो कम ही मानिए, लेकिन रात का तो बहुत तगड़ा मेहनत।
तो दोस्तों अभी को हम लोग खाएं खाना और खाना खा के उनको हम पहुंचा के आ गए और वो निकल लिए घर की ओर।
बाकी दोस्तों जब वो घर की ओर निकले तो हमें बहुत ही दुख हुआ, बहुत ही दर्द हुआ, क्योंकि रात के लगभग एक बज रहे हैं। ये देखिए लगभग एक बजने वाला है। हमारा घर अगर होता, रहने लायक होता, तो हम उनको जाने नहीं देते, क्योंकि इतनी तगड़ी ठंडी है आज कि पूछिए मत। लेकिन अफसोस हमारा रहने का ठिकाना नहीं है, रखने कहाँ उनको बैठाते, कहाँ सुलाते, इसकी वजह से उनको ना चाहते हुए भी कहना पड़ा कि आप जाइएगा।
और दोस्तों यहाँ देखिए अभी सभी सो पड़े हैं, सभी सो गए हैं। तो हम भी खाना वाना खा लिए हैं, दरवाज़ा कर लिए हैं बंद, हम भी चलते हैं सोते हैं।
तो गुड नाइट दोस्तों, कल के वीडियो में देखिएगा मेरा छत का ढलैया।
दोस्तों आप सभी ने देखा कि हम लोग एक बजे सोए और अभी चार ही बजे से उठ के क्या बताएं, परेशान है एकदम। अ, सीमेंट गिराने वाला काम, सीमेंट अभी को पहुंचा, जस्ट पशु बाजार के पास पहुंच चुका है, तो वहां से जाते हैं, लेके आते हैं, लिया के आते हैं।
और चाय पीला
और हमारी वाइफ है, चाय बनाई थी तो हम थोड़ा सा चाय पी के जा रहे हैं। और अभी जो काम करने वाले हैं सभी लोग, उनके लिए चाय बन रहा है। जस्ट आएंगे, पहले चाय पिलाया जाएगा, उसके बाद ही कोई काम किया जाएगा। और
दोस्तों ना बहुत ठंडी पड़ रही है तो लोग आएंगे तो पहले थोड़ा सा चाय पी लेंगे तो ठीक रहेगा। ठंडी में उन लोग को चाय मिल जाएगा तो उन लोग को बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि हम लोग जान रहे हैं ना दोस्तों ठंडी में हमारे पति दौड़ रहे हैं, कितना ठंडा लग रहा है इसीलिए। और अकेले दोस्तों रात में अकेले एक बजे परेशान हुए हमारे पति जी। Thank you लाला, तो इतना परेशान।
और क्या बताएं कि अभी गाड़ी वाले भी, मशीन वाले भी फ़ो-, फ़ोन किए थे रात को लगभग साढ़े चार ही बजे फ़ोन किए थे, डन है ना, ढलाएगा ना, मैं गाड़ी लेके आऊँ। तो हम मैंने कहा, अ, डर भी था क्योंकि सीमेंट अभी तक पहुंचा नहीं था द्वार पे, तो कहा कि हाँ डन है, आप आइए। फिर सीमेंट वाले को बार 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 कॉल करके फिर अभी को पहुंचा, तो जस्ट उसको लिया के आते हैं। दोस्तों गाड़ी चलाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है, हाथ एकदम जैसा कट के गिर जाएगा, इतनी भयानक ठंडी है। और इतनी गाड़ी यहाँ खड़ी है, कैसे यहाँ हम खोज पाएंगे। आ, और नहीं तो लोग वहाँ खड़े थे, मतलब दूर बहुत जाके, इस लोकेशन से दूर। इतनी सारी गाड़ियाँ हैं, मतलब पूछो ही मत। डीसीएम का रेल लगा दे, यहाँ से रेल लगा लगभग यहाँ से आधा किलोमीटर तक अभी गाड़ी खड़ी है, और दोनों साइड। तो देखते हैं सीमेंट लेके कब तक निकलते हैं, अभी तो उसी में फंसे हैं। आ, रास्ता भी नहीं है ना, बहुत भयानक भीड़, बहुत भयानक। खाली डीसीएम का पशु बाजार है ना, आज बाजार भी शायद है।
देखिए दोस्तों पूरा गाड़ी का जाम ही जाम, क्या बताएं, वहाँ से लेकर बहुत दूर तक गाड़ी खड़ी है और इसी में ढूंढे हैं तो क्या बताएं, इतनी तगड़ी ठंडी भी है। और ये भी गाड़ी बहुत दूर तक है, मतलब बहुत ज़्यादा दूर तक। इधर देखते हैं कब तक सीमेंट वाला ट्रक आता है, वहाँ जाम है आगे, जा-, आगे जाम में फंसा भी है।
तो दोस्तों अभी सुबह हो गया है, आप लोग जान ही रहेंगे, मेरे पति बता देंगे दोस्तों इनको ठंडी लग गई। और इनके लिए देखिए हम इतना आग जलाए हैं, जो कि बांस टूटा हुआ था उसी को जलाए हैं, फूट गया था। और यहाँ पर शबनम बाबू दोनों लोग बैठे हैं, बाबू बहुत परेशान कर रहा है। और दोस्तों आप सभी को बता दें कि बोलो जी की क्या सीमेंट हमारा गिर रहा है, बोल दो अश्विन, अश्विन बोल दो, तुम्हारा वीडियो चलता है।
बोला का हे बोल देबा कही दे छतवा में लगी आज
अश्विन कद मेरा छत लगेगा, कद मेरा छत लगेगा?
तब वही पे हम चले के सीखम।
और चले सिखवा तू नीचे ना सिखवा चलेगा, हम नहीं ले वक्त हम जाती टाटा।
बोल बेटा कही दा नहीं हाँ वही चले।
तो दोस्तों चलिए दिखा देते हैं थोड़ा सा आप सभी को कि सीमेंट हमारा गिर रहा है। और मेरे पति जी को थोड़ा ठंडी लग रही है इसलिए हम उनको नहीं बोले हैं बना लिए, हम सोचे हैं लीजिए हम ही बना लेते हैं वीडियो, आप थोड़ा सा सेक लीजिए। तो चलिए दिखाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर गाड़ी खड़ी है और अभी दिखा रहे हैं कहाँ पर गिर रहा है। ओ ठंडी लग रही है दोस्तों बहुत ज़्यादा। देखिए यहाँ पर सीमेंट है और यहाँ पर गाड़ी है। देखिए वीडियो में दिख रहा होगा यहाँ से दोनों मनो मैच कर रहा है। देखिए इतना ही दूर का लोग मजदूर लोग पैसा बढ़ा दिए हैं। और यहाँ पर सीमेंट है, लगभग लगभग आधा से ऊपर गिर गया हम जान रहे हैं। आह, यही लोग हैं गिरा रहे हैं। और देखिए दोस्तों बड़ा वाला ट्रक यहाँ तक आ चुका है, बड़ा वाला नहीं उससे छोटा जो होता है, यहाँ तक आ गया हमारे घर तक। और यहाँ कन्हैया जी के घर पे गिर रहा है दोस्तों। और यहीं पर अभी तुरंत लग जाएगा छत में तो काम खत्म हो जाएगा। और दोस्तों रास्ता भी बंद हो गया है। देखिए हमारा कोई उधर से एक घर है, बेचारे लोग बहुत <laughs> परेशान है, आ जा नहीं पा रहे हैं, लेकिन फिर भी हम लोग के लिए एडजस्ट किए हैं। आज उनका सौदा ख़राब हो गया है, आज का सौदा उनका ऐसे रखा गया है। और दोस्तों बहुत अच्छे हैं बेचारे कि हम लोग के लिए इतना किए हैं। और चलिए यहाँ पर देख सकते हैं धुआ रहा है, बस थोड़ा सा ऐसे अच्छे हैं, दिखा दे आप सभी को। और दोस्तों उनका सौदा दो, पता नहीं बता रहे हैं कितना सौदा था, आज घर पर ही पड़ा है। तो हमारे पति जी कहे हैं कि नो, चलिए थोड़ा सा एडजस्ट करिए। कहता हाँ हाँ भाई कौन टेंशन है, बहुत अच्छे हैं दोस्तों। सोचिए किसी का सौदा इतना मतलब बहुत ज़्यादा सौदा था, आज नहीं जा पाया तो ज-, ज़रूर है कुछ नुकसान हुआ होगा उनका, लेकिन फिर भी वो कहे चलो ठीक है कोई बात नहीं, अपना पहले छत लगवा लो तब हम अपना सौदा देखेंगे, पहले छत लग जाए। तो सबका हाथ रहता है थोड़ा थोड़ा, तभी छत हमारा लग पा रहा है ना लाला।
हम्म।
भगवान का, हमारा, इंसान का और बिल्लू का।
ओए बैठा दे ओए बैठा दे ओए बैठा दे ओए बैठा दे दे।
जरा इधर मोबाइलिया।
तो कैसा लग रहा है आपको
आई देख कैसे ताकत है।
अच्छा लग रहा है दोस्तों, क्या बताए, बड़ी तगड़ी ठंडी है।
दोस्तों? ठंडी लग गई, बेचारा अकेले परेशान है। चार बजे से ही उठकर इधर उधर दौड़ो, कहाँ जाओ कहाँ नहीं। आ एक बजे सोए भी थे और एकदम अकेले परेशान। और जीजा जी थे तो जीजा जी वहाँ पर रहते थे। हमारी ननद जी के ननद के हस्बैंड वो जीजा नो आप लोग जान जाइए, <laughs> वो भी बहुत परेशान थे। दोनों लोग वो तो उधर रहते थे, लेकिन जो इधर का काम रहता था ये परेशान रहते थे अकेले बेचारे। तो चलिए दोस्तों बन रही है, अभी देखते हैं कब तक हमारा छत लगता है, कब तक काम स्टार्ट होता है, ठीक है।
इधर घोड़ी।